हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम class 6 विषय हिंदी की कार्यपत्रक 24 करेंगे। दिनांक है इसकी 28 सितंबर 2021 और इसको शुरू करने से पहले प्लीज़ हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज की कार्यपत्रिका। प्यारे बच्चों, पिछले कार्यपत्रक में हमने लेखक प्रेमचंद द्वारा लिखी कहानी नादान दोस्त के बारे में पढ़ा और जाना कि केशव और श्यामा के घर की कार्निस पर एक चिड़िया ने अंडे दिए हैं। उनके अंडों को देखकर दोनों उनकी देखभाल में जुट जाते हैं। चलिए आगे देखते हैं कि दोनों बच्चे चिड़िया के लिए कैसे और क्या-क्या काम करते हैं। ठीक है, तो ये कहा जो हमारी कहानी चल रही है नादान दोस्त, उसका अगला भाग आपका है। और देखिए, अगर आप इस पूरी कहानी को एनिमेटेड देखना चाहते हैं तो नादान दोस्त की लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगी, वहाँ से आप इस पूरी कहानी को एनिमेटेड भी देख सकते हैं। ठीक है, जिससे आपको वर्कशीट करने में भी आसानी रहेगी। तो अब हम यहाँ से पढ़ते हैं। श्यामा दोनों हाथ से स्टूल पकड़े हुई थी। स्टूल चारों टांगे बराबर न होने के कारण जिस तरफ ज़्यादा दबाव पाता था, ज़रा सा हिल जाता था। उस वक्त केशव को कितनी तकलीफ उठानी पड़ती थी वह उसी का दिल जानता था। दोनों हाथों से कार्निस पकड़ लेता और श्यामा को दबी आवाज़ से डांटता, अच्छी तरह पकड़ वरना उतरकर बहुत मारूंगा। मगर बेचारी श्यामा का दिल तो ऊपर कार्निस पर था। बार बार उसका ध्यान उधर चला जाता और हाथ ढीले पड़ जाते। केशव ने ज्यों ही कार्निस पर हाथ रखा, दोनों चिड़ियां उड़ गईं। केशव ने देखा कार्निस पर थोड़े तिनके बिछे हुए हैं और उन पर तीन अंडे पड़े हैं। जैसे घोंसले उसने पेड़ों पर देखे थे वैसा कोई घोंसला नहीं है। श्यामा ने नीचे से पूछा, क्या बच्चे हैं भैया? केशव बोलता है, तीन अंडे हैं, अभी बच्चे नहीं निकले। श्यामा कहती है, जरा हमें दिखा दो भैया, कितने बड़े हैं। केशव बोल बोलता है, दिखा दूंगा, पहले जरा चिथड़े ले आओ, नीचे बिछा दूं, बेचारे अंडे तिनकों पर पड़े हैं। ठीक है, तो इस तरीके से ये आपका आज का जो है पैराग्राफ है। और अब हम प्रश्नों की तरफ चलते हैं। आपका प्रश्न एक है, श्यामा के पकड़ने के बावजूद भी स्टूल क्यों हिल जाता था? इसका उत्तर लिखेंगे, स्टूल की चारों टांगे बराबर ना होने के कारण जिस तरफ दबाव पड़ता स्टूल थोड़ा हिल जाता था। दूसरा प्रश्न है, अच्छी तरह पकड़ वरना उतरकर बहुत मारूंगा, किसने किसको कहा? तो इसका आप लिखेंगे केशव ने श्यामा से कहा। ठीक है, तो देखिए ये फर्स्ट का आंसर है, ये सेकंड का। थर्ड है, कार्निस पर कितनी चिड़ियाँ थीं? तो तीन, दो, एक या फिर चार। तो अभी हमने पढ़ा तीन जो थीं, यहाँ पर दो चिड़ियाँ थीं और बाकी अंडे जो थे वो कितने थे? तीन थे।
ये देखिए, दोनों चिड़ियाँ उड़ गई। तो दो चिड़ियाँ थी कार्निस पर तो इसका ये वाला सही हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट देखिए, प्रश्न चार, कै बच्चे हैं भैया? में कै का अर्थ बताइए। तो कै का अर्थ कितना है? कै का अर्थ है कितने, ठीक है? कै का अर्थ क्या है? कितने, कितने बच्चे हैं, ठीक है? उसके बाद यहाँ पर बस इतने ही क्वेश्चन आंसर हैं और एक पिक्चर दिखा रखी है आपको और यहाँ आपकी गतिविधि है। गतिविधि गद्यांश में से आए सभी संज्ञा शब्दों को छांट कर लिखिए। तो संज्ञा शब्द ये सारे हैं जिन्हें मैंने इस तरीके से जो है हाईलाइट कर रखा है। कौन कौन से? श्यामा, स्टूल, केशव, अंडे, घोंसले, पेड़, चिड़िया, तिनके बच्चे और कार्निस, ठीक है? इनको जो है आप लोग लिख लेंगे अपनी कॉपी में। ये सब मैंने जो है हाईलाइट कर रखे हैं, ये देखिए, ठीक है ना। सो इस तरीके से आपकी आज की वर्कशीट हो जाती है फिनिश। आशा करती हूँ समझ आई होगी। वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। धन्यवाद।